हाय फ्रेंड्स, मैं अश्विन, मुझे उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। Unremitting ये है आज का हमारा वर्ड ऑफ द डे। आइए आगे की स्लाइड में इसी वर्ड Unremitting को डिटेल में जानते हैं। Unremitting ये वर्ड एक एडजेक्टिव है। यूजुअली आईएनजी फॉर्म और थर्ड फॉर्म जो वर्ब की होती हैं उन्हें इंडिपेंडेंट तरीके से जब आप यूज करते हैं तो वो एक एडजेक्टिव बन जाती हैं, जैसे आउटस्टैंडिंग, इंटरेस्टिंग, सो ये सब एडजेक्टिव्स हैं। Unremitting भी एक एडजेक्टिव है, meaning something that is unremitting continues for a long period of time. वो चीज़ जो Unremitting है वो एक लंबे समय तक होता ही रहेगा, कोई भी incident, without stopping and without slowing down, बिना रुके और बिना धीमे पड़े। लेट से बारिश हो रही है, 48 आवर्स से लगातार हो रही, धीमी भी नहीं पड़ रही, रुक भी नहीं रही है, ये Unremitting हो जाएगा, राइट। अब समझिए, इलेक्शन का कैंपेन चल रहा है, दिन रात गाड़ियां दौड़ रही हैं चुनाव प्रचार वाली, रुक ही नहीं रही हैं, एक गाड़ी गई दूसरी गाड़ी आ रही है, Unremitting स्केल पे हो रहा है, डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तबाही हो रही है, Unremitting स्केल पे हो रहा है। मतलब चीजों को जब रोका ना जाए, परपिचुअल कर दिया जाए, लगातार उनको किया ही जाए, एक तरीके से वो फ्लो में बनी ही रहे, कंटिन्यूअस एक्टिविटीज के लिए Unremitting वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है, निरंतर जिसको हिंदी में कहा जा सकता है। अच्छा, याद कैसे करेंगे सर? एक बेसिक वर्ड है रेमिट। रेमिट का मतलब होता है कम कर देना, छोड़ देना। रेमिट का मतलब होता है जैसे कि किसी का कुछ कर्ज हो, दस रुपए, बीस रुपए, पचास रुपए, वो माफ कर दीजिए, जाने दीजिए, छोड़ दीजिए। लाइक रेमिट का एक दूसरा मीनिंग होता है कोई जेल में बंद है, उसे छोड़ दीजिए, जाने दीजिए। सर रेमिट का मतलब होता है छोड़ देना, जाने देना। अब इसी रेमिट से जब Unremitting बन जाएगा तो उसका मतलब हो जाएगा कि आप छोड़ेंगे नहीं, जाने नहीं देंगे, पकड़े रहेंगे लगातार, काम को करते ही रहेंगे। मेरी बात आप समझ रहे हैं? एक होता है ना कि आपने छोड़ दिया, जाने दिया, तो आप उसे let go of नहीं करेंगे, पकड़े ही रहेंगे, करते ही रहेंगे, छोड़ेंगे ही नहीं उसे, बस वहीं से Unremitting हो जाएगा। कंटिन्यूअस एक्टिविटीज के लिए लगातार किए जाने काम को बोलते हैं Unremitting. एग्जाम्पल्स मैंने रखे हैं, वो भी कई रखे हैं क्योंकि ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ढंग से समझिएगा। Since you are looking for a prestigious government job, जो कि आपको एक शानदार नौकरी चाहिए, वो भी सरकारी, your struggle has to be unremitting. ऐसे में आपका जो संघर्ष है वो Unremitting होना चाहिए, बिना रुके बिना थके लगातार आपको संघर्ष करना होगा। एक दूसरा एग्जाम्पल है, she is been suffering from the pain that is unremitting since she met with an accident last week. पिछले हफ्ते उसका एक्सीडेंट हो गया था, तब से उसको पेन हो रहा और वो पेन Unremitting है, यानी कि ना वो पेन रुक रहा है और ना ही पेन वो कम पड़ रहा है, ना रुक रहा है ना धीमा पड़ रहा है, लगातार उसको पेन हो ही रहा है। एक और एग्जाम्पल है, Mister Murthy achieved what he did by his unremitting hard work. Mister Murthy ने जो भी अचीव किया, कैसे अचीव किया? लगातार अपने द्वारा किए गए हार्ड वर्क से, by his unremitting hard work.
एक और example, the unremitting battle between Russia and Ukraine. Russia और यूक्रेन के बीच में पिछले डेढ़ दो साल से लड़ाई चल रही है और वो लड़ाई लगातार चल रही, धीमी भी नहीं पड़ रही है, रुक भी नहीं रही है, राइट, स्लो डाउन भी नहीं कर रही है, स्टॉप भी नहीं हो रही। तो ये जो Unremitting बैटल है बिटवीन रशिया एंड यूक्रेन जो लगातार हो रहा है, will probably spell doom. Spell doom का मतलब है तबाही ले आना फॉर बोथ द कंट्री. संभवतः इससे दोनों ही देश आर्थिक रूप से बहुत तबाह हो जाएंगे। एक और एग्जाम्पल है, बारिश का सीजन भी चल रहा है इस समय। देखिए, the unremitting rains for 48 hours, 48 घंटों तक लगातार जब बारिश हुई, it filled the entire town with water, इससे पूरा का पूरा शहर पानी से भर गया। And we all got stranded at our homes as a result of it, और जिसके चलते हम सब फंस गए। स्ट्रेंडेड का मतलब है फंस जाना, हम सब फंसे रह गए अपने अपने घरों पर इसकी वजह से। Unremitting, चीजों को लगातार करते रहना। Synonyms, relentless, unrelenting, ceaseless. Cease मतलब होता रोकना, ना रोकिए, अनसीजिंग ना रोकिए, अनअबेटिंग धीमा ना पड़ना, अनयील्डिंग घुटने ना टेकना, परपिचुअल सतत। अब Antonyms, इंटरमिटेंट रुक रुक कर, स्पैस्मोडिक कभी कभी, इरेगुलर, सीजिंग रुकता हुआ, छुटपुट तरीके से होता हुआ, रुक रुक कर चलता हुआ। I hope ये वर्ड आपको ज़रूर समझ में आया होगा। कैसा लगा आप मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा। I desperately wait for your comments. मुझे आप ये भी बता सकते हैं कि इनमें से कौन सा कम, कौन सा एग्जाम्पल आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep learning, bye bye, take care.